हेलो स्टुनेंट्स मैं हूँ रमाकान पटेल और आप देख रहे हैं साइंस जोन एकेडमी छिनबाडा तो बच्चों आप यदि आई सीजी पी टी एंपी पी टी किसी भी इंटरन्स एक्जाम की तयारी कर रहे हैं या आप तयारी कर रहे हैं किसी गवर्मेंट जॉब की या या फिर आप सीपी एटी की त Nej कर रहे हैं एसेड़ी कर रहे हैं क्रसि विस्तार दिकारी के तयारी कर रहे हैं किसी भी जॉप के लिए कर्ण की को पूछे जाते हैं उन पर based हमने आपको previous year के ये question bank लगा रहे हैं, question series लगा रहे हैं, एक प्रकार सी test series है, तो आप इन test series को जरूर लगाएं, और यदि आप coaching करना चाहते हैं, हमारी coaching के माधियम से, तो आप contact कर सकते हैं, हमारी दिये गए नम्मरों पर, तो आईए सुरुबात करते हैं, पहले question क what is the type of modification can be seen in the example given below, मतलब इन दोनों डागरामों को आप देखिए, paper में diagram based question आते हैं, इन दोनों में क्या चीज़ें आपको दिखाई देरें, जिसका naming नहीं है, labeling नहीं है, तो यह देखिए, यह देखिए, यह इसकी labeling नहीं हुई है, यह क्या है आपका, तो उसे हम लोग बो देखिए, इस वाले भाग को, यह देखिए, जो नई कौम टाइप की निकल रही है, इसे हम कहते है, auxiliary, word modification कहते हैं, कक्छस्त कलीका शंसोधन के नाम से इसे हम लोग जानते हैं, याद रखेंगे आप लोग बच्चों, इसमें बाकी चीज़ें जो है, adventitious है, word modification है, epical है, जो सीरसस्त, उपर की ओर होता है, गौन है, यह चीज़नों चीज़ें भी आपको पढ़ना पड़ेगा, आप हमारे lecture number 6 पर है, यदि आपने इससे पहले हमारे पूरे वीडियो नहीं देखा होगा, तो आप वीडियो को आंत तक देखें, end बटन पर क्लिक करके, आप पूरे व Kelvin is 25 multiplied 10 to the power minus 14, what is the hydroxide ion concentration at this temperature, if it's H3O plus, ions concentration is 5 into 10 to the power minus 6 molar, मतलब 305 Kelvin पर पानी के नमूने का आइनिक उत्पात 25 गुडित 10 की घात minus 14 है, इस तापमान पर इसकी hydroxide ion सांदरता क्या होगी, यदि इसका आपको formula क्या है, H3O plus ion सांदरता इतनी दी हुई है, जब भी आपको ऐसे कोई question आए, जिसमें आपको क्या निकालना है, ion की सांदरता निकालना है, आивают की सांदरता क्या होगी, वो ये सर्फारवोला बनता हमारा, ion इक उत्पाद, क्या फार्मूला बनता बच्चों हमारा, ion इक उत यह वार्मॉला होता है मतलब English में बोले तो क्या बनेगा बच्चों हमारा उले सर अइनिक प्रडक्ट प्रोड़क्ट इस सान्द्रता लिखेंगे आयन कंसेंट्रेशन लिखेंगे आयन की क्या लिखेंगे बच्चों यहाँ पर concentration लिखेंगे आयन concentration आयन की concentration लिख देंगे बच्चों आयनिक उत्पात कितना दिया हुआ है हमें बच्चों यह दिया हुआ है 25 गुड़ित 10 की घात 14 25 इंटू 20 दिपावर माइनस 14 अपाउन में क्या है बच्चों आयनिक सांदरता आयन सांदरता कितनी दिवी है पर सर्फ 5 गुड़ित 10 की घात माइनस 6 यह दिया हुआ है बुले यसर के लिखेंगे कट रहे है क्या यह बटे में है बुले यसर कट रहे है 25 पाँच आगया यह देखो यह घात बटे में हो घाते यह दिवी बटे में हो तो मान के चलो 10 की घात क्या है 6 है और 10 की घात क्या है मान के चलो 4 एक्जामपल घात यह दिवी बटे में है तो घाते क्या हो जाती है माइनस हो जाती है तो 10 की घात क्या जाएगा 2 घाते माइनस में है याद रखेंगे, जैसे मान चलो किसी की घात, 10 की घात क्या है, 6 है, और 10 की घात क्या है, माइनस 4 है, तो घातें क्या हो जाती है, माइनस करते हैं, लेकिन यहाँ पर माइनस है, तो यह माइनस का सिंबॉल रहेगा, यहाँ माइनस नहीं था, तो यह डायक्ट माइनस हुगा, यहां पर घाते देखी ज़रा, 10 की घात माइनस 14 है, और यह माइनस में है, यह माइनस हमारा जो हम फॉर्मूले में करते है नौर्मली, यदि घातें बटे में हो तो माइनस करते हैं, लेकिन इसके साथ मैं अल्रेडी क्या लिखा था, माइनस लिखा था, 10 की घात minus 14 और यह minus और minus हो गया plus 14 में से 6 गया तो क्या बचेगा minus का 8 बचेगा इसलिए क्या हो गया बच्चो आपका correct answer हो गया 14 में से 6 को क्या करना minus और minus plus 6 का 6 14 में से 6 गया तो क्या बचेगा minus का 8 क्योंकि बड़ी digit के सामने क्या symbol है माइनस का इसलिए माइनस का सिम्मॉला है इसलिए आपका answer correct क्या हो गया बच्चों option number D clear हो गया सभी को बन जाएंगे ऐसे question ऐसे numerical आपके paper में पूछे जाते हैं याद रखेंगे बच्चों question number आपका next है इसको आप और अच्छे से solve कर सकते है जैसे मैंने बताया था आपको क्या करना है आइनिक उत्पाद आपको लिखना होगा जो भी question दिया जाएगा उसका आइनिक उत्पाद उपर लिखेंगे आप लोग इस तरीके से उसमें बटे में क्या लगाना है आपको यह नम्मर लगाना है और card दीजिएगा direct card दीजिए यह 5 जाएगा आपका घाते माइनस में थी यह माइनस में था घाते माइनस में लिखा जाता हमारे तरफ से यह माइनस 6 का माइनस 6 हुआ था वहाँ पर 10 की घात माइनस 14 था माइनस और माइनस हो गया था प्लस आपको पता बच्चों ये प्लस का है ये माइस का प्लस माइनस क्या होते हैं बुल सर माइनस चोदा मैसेच 6 गया तो कितना बचा 8 यहाँ पर कटके क्या बचा था 5 तो आपका ये correct answer आया हुआ था इस तरीके से आपको यहाँ पर question देखने को मिलेंगे जिससे आप आयन की सांद्रता निकाल सकते हैं clear हो गया बच्चों इस तरीके के numerical paper में दिया आते हैं तो आपसे बनना चाहिए next question देखते हैं काफी easy question था आपका how many terms are needed in AP minus 6, minus 11 upon 2, minus 5, dash, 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 to give the sum of minus 25 मतलब minus 25 का योग देने के लिए समानतर स्रेणी minus 6, minus 11, 2, minus 5 में कितने पदों की आफशकता होगी पद बताना है काफी ज़्यादा difficult question है paper में ऐसे question हर साल पूछे जा रहे हैं किसी ना किसी exam में जिसमें समानतर स्रेणी आती है ठीक है उसमें एक question आपको देखने को मिलते हैं तो बच्चे ध्यान से देखिएगा इन question को बुले सर कैसे करेंगे बुले सर ये जो पहले वाला जो नम्मर होता है न इसका मान होता ए एका मान हो गया सर बुले minus 6 एका मान हो गया minus 6 correct यहाँ पर minus 25 पदों का योग बोला है बुले सर योग का फॉर्मूला लगा दो जड़ा कौन सा वाला बुले सर एसन बराबर एन बाइटू प्रैकेट में तुवे प्लस एन माइनस वन इन्टू डी यह फॉर्मूला होता है बच्चों योग निकालने का सम निकालने का फॉर्मूला है सम निकालने का समानतर स्रेनी में सम निकालने का फॉर्मुला दी कोई पूछे तो यह फॉर्मुला है पेपर में फॉर्मुले भी आते हैं बोले यह सर यह आपने निकाल चुके हैं देखो हमें N निकालना है SN का मान दिया है माइनस 25 आपको paper में S-n दिया है, S-n का मान कितना है, माइनस 25, कितने पदों का योग 25 होगा, माइनस 25 का योग, S-n का मान माइनस 25 दिया हुआ है, जबले Y-sir, आब आपको D निकालना है, D कैसे निकाला जाता है, बच्צों, D निकाला जाता है, second term में से, पहली term को minus कर दो second term में से पहली term को minus कर दो मतलब second term क्या है पुरिसर second term है हमारी minus 11 बटे 2 second term है उसमें से आप पहली वाली term को minus कर दो यह minus का symbol बीज वाला और पहली वाली term को minus कर दो जो अल्रेडी वो भी minus में है minus वाले question में यही आपका डिफिकल्टी जाएगी आपको माइनस प्लस का बहुत ज़्यादा ध्यान दे देना होगा चलो क्या करेंगे फिर आगे माइनस 11 का माइनस 11 बटे 2 का दो यह माइनस और यह माइनस हो गया प्लस हो गया 6 इसके बटे में कुछ नहीं तो एक जब भी ऐसे कोशना है तो भ दो का चेक क्रॉस मल्टिप्ला कर देते हैं दोनों तरब च्छेदुनी हो गया 12 यह 11 एककम 11 माइनस का बचा 12 बड़ा है 11 चोटा 12 मैंसे 11 गया तो सर बोले एक बटे 2 है तो दो यह आपका किस का मान निकल कर आ गया डी का मतलब आपका डी का मान निकल कर आ गया एक बटे 2 आपके पास में ठीक है A है SN है और D है यह सारी चीज़ें आपको निकल कर आ गई अब आगे solve करते हैं इस question को हम लोग ठीक है क्या निकल कर आया ठीक है A का मान आपके पास में है A का मान कितना था बुलिसर माइनस कच है SN का मान आपके पास में अल्रेडी है कितना बुलिसर माइनस का 25 आपने D निकाल कर ला चुके है एक बटे 2 ज़रा फॉर्मूले में वैल्यू पुट अप करते हैं क्या फॉर्मूला है आपका बुलिसर SN बराबर N बाइ 2 ब्रैकेट में 2A प्लस N माइनस 1 इन्टू D ठीक है SN का मान कितना है बुलिसर माइनस का 25 बराबर N का मान निकालना है बटे 2 का 2 2 का 2 A का मान कितना है बुलिसर माइनस का 6 प्लस N का मान निकालना है माइनस 1 का 1 डी का मान कितना है एक बटे दो काफी ज्यादा इंपोर्टेन और टफिस कोस्टन है ध्यान से देखिएगा ऐसे कोस्टन आपको सॉल्व करना आना चाहिए दिया आपको पेपर क्रेक करना है तो मैट से घवडाना नहीं है ठीक है तो यह देखो यह बटे में दो है बटे वाल समय हो गया। और दो कि साथ में मल्टिप्लाई करो तो यह क्या हो जाएगा है वनपॉंट यहItis का मल्ट्िप्लाई 7 क्यी किये यह कि नहीं हो गया 50 हो गया बराबर एन का 11 आपको पता है बच्चों यहां पर क्या कंडिशन हो रही है विसivo 5-12 है और ये एक बटे दो लिखा हुआ है माइनस का साथ में यहाँ पर देखो क्या होगा एक बटे दो एन ये आपका एन उपर वाला एन बंजा एन और ये बटे दो का दो ये माइनस वाले दोनों साथ में लिख लेते हैं N वाले को पहले लिख ली हमने और यह-12-2 को साथ में लिख ले रहे है अब क्या होगा माइनस फिप्टी का 50 बराबर N का N का N बाइटो का N बाइटो पताया था मैंने आपको इस सॉल्फ कोश्टन करते हैं क्रोस मल्टिप्लाय कर देते हैं दौनों के लिए ठीक है यह आप सबके लिए LCM लिलो टोटल के लिए LCM लिलो 2 LCM लिलो सबके लिए 2 1 और 1 LCM लिलो 2 जाएगा तो का पड़ा पड़ो same to same इसमें 2 नहीं तो इसमें 2 से multiply इसमें 2 था जैसे का वैसा लिखेंगे इनको इसमें 2 नहीं था तो multiply कर दो या LCM ले सकते कुल मिला के बारदुनी कितना हो गया 24 क्यों 2 से multiply करो क्यों नीचे 2 है यहां एक था इसलिए 2 से multiply हुआ LCM के कारण से बाकी जगें नहीं होगा अब क्या condition होगा यह आपकी जड़ा आप एक सिम्बॉल माइनस का बड़ी संख्या का यह आप आने वाला है याद रखेंगे आप llam लोगो बुले किलिया सर 25 हो गया सो गया यहां तक किलिया रहे यह देखे जा रहा हम पर ध्यान से लेकिए यह एन है और एं मायनस और पट्टेश का हो जाएंगे 25 N हो जाएंगे, यहाँ पर हमने इन तीनों का LCM लिये थे बच्चों, क्या लिये थे LCM, क्या था बच्चों वहाँ पर, बुलिसर N by 2 था, माइनस में यहाँ पर क्या था बच्चों, 12 बटे कुछ नहीं था, तो 1 था, और 1 बटे 2 था, इन तीनों का 2, 2 और 2 का LCM लो 2 ही आए यह उठके, पूरा का, पूरा इधर पहुंच गया, तो माइनस में इधर आएगा, किस में जाएगा, प्लस में 100 जाएगा, बराबर 0, equation number 1, अब यह जो equation है, बच्चों, यह equation बन गई है, आपकी कुछंसी, दुईघात समीकरन, दुईघात समीकरन, बलब आपको 25 को है कि multiply करने पर 100 भी हो जाए, ऐसे दो नमर पर बोलो, जिसका गोणा करने पर 100 आए, बुऋ में बले सर, एक नमर हो गया, हमारा 20, और दूसर नमर हो गया 5, वीशा पंचे 100, वीश और 25 को ऐसा तोड़ना है कि 100 आना चाहिए, और प्लस माइनस करने पर 25, ब्लस करो जारा, 20 आ रहा है, 20 और 5 में तूड़ गया, देखो जारा क्या होगा, n स्क्यार माइनस, यह माइनस का है, तो इसमें भी माइनस लगेगा, यहां पर लिख सकता हूँ, n था न, यह भी n में 25, n को क्या लिख सकता हूँ, 20, n माइनस 5, n क्यों, क्योंकि यह 20 और 5 मल्टिप्ला होके, 100 होने वाले, और यह 20 और 5, 25 हो जाएंगे, तो इसकी जगह में इतना लिख सकते हैं, कि 20 और 5, 25 जैसे का वैसा, लेकिन उसको तोड़ा जाता है, और यह आपको 7 वी क्लास में सिखा गबढ़ाएगा नहीं, इसको 1 ब्रैकेट में लिखेंगे बच्चों, n स्क्यार माइनस 20, n एक ब्रैकेट में, यह माइनस सिम्बॉल बाहर निकल रहा है, तो अंदर का सिम्बॉल बदल जाएगा, 5, माइनस, plus में है, माइनस क्यों हो, क्योंकि यह माइनस सिम्बॉल हमने ब बाहर निकल रहा है तो यहां दो एन थे एक बचेगा यहां से निकल चुका इसे 20 अकेला बचेगा क्यों क्योंकि यहां पर एक अकेला इन है यहां दो थे तो एक बच्चा यहां एक ही था तो एक ही रहेगा माइनस अब यहाँ से देखो 5 निकल रहा है क्योंकि 500 के पहरे में आता इसलिए 5 निकल सकता है 5 निकलेगा उसके बच्छेगा N अकेला बच्छेगा यहां से जरा 5 निकालो मतलब 5 से भाग दो तो 20 है जाएगा बराबर 0, यह क्यों किया गया, क्योंकि यह वाला जो bracket है, यह जो आया हुआ है, यही same to same, यहां आना ची, मतलब इसका मतलब आपने question सहीं किया हुआ है, 100% सहीं track पर जा रहे हो, यह दोनों equal आना ची, आ गए, इसमें भाग दिये 5 से, क्योंकि 5 आपने बाहर निकाले हो, लिखा जाएगा, n-20 यहां लिखा यह देखो, यह लिख चुके हमने, तो क्या बच्चा, n-5 यह लिखे है हमने, तो n का मान कितना निकल कर आ रहा है, बुरे सर, n-20 बराबर एक बार 0 ले लो, क्या लिखेंगे, n-20 बराबर एक बार 0 मानेंगे, तो n का मान एक बार क्या आ है और लो क्या हो जाएगा आपका लोक ले के देको यहीं पर आते हैं बच्चों तो हमारे दिये गए नंबर पर आप कॉल्स कर सकते हैं हमारा मोबाइल नंबर है 9407-384042 ठीक है आप MPPAT, CGPAT, ICR, दहेद, PVFT, ठीक है MHDC ठीक है आपके साथ ही साथ में PVFT के तयारी भी कराई जाती है ठीक है तो आप एक बार डेमो क्लास लेकर जरूर दे देखिए, नेक्स्ट कोशन की बात करते हैं बच्चों हमारा, state the Fahrenheit in a, state the temperature in Fahrenheit scale which corresponding to the 100 degree Celsius, ठीक है किस में बदलना है, Fahrenheit में बदलना है, Fahrenheit पैमाने में तापमान को निर्दिष्ट करें जो Celsius में दिया गया है, Celsius में C में दिया गया है, सरफ C में दिया गया है, Fahrenheit में निकालना है, मत इन को compare करेंगे, C में दिया है, F में निकालना है, तो यहाँ पर यह formula याद रखेंगे, यह formula आपको याद रखना है, क्या formula है, C K FR, ठीक है, C K FR से, C K FR यह formula आपको याद होना ही चाहिए, हर साल paper में यहाँ से एक कोशन आपको बनता ही बनता है, तो बलेगे सर्क्या हो जा फिर उसी से करना पड़ेगा यह टोटल फॉर्मुले जिसमें आपको Celsius से Kelvin, Kelvin से Fahrenheit, Fahrenheit से Rumor, Rumor से Fahrenheit, Fahrenheit से Kelvin, Kelvin से Celsius कुछ भी निकाला जा सकता है, जो दिया जाएगा, जो निकालना होगा, उसका आपस में आप क्या कर लेंगे, बच्चों यहाँ पर compare कर लेंगे, बस Celsius का मान दिया थ माइन, अब खट रहा है यह, यह पहली बात यह अपान में, अपान वाली चीज कहाँ चली जाएगी, गोने में चली जाएगी, कर देते गोने में, क्या हो जाएगा, बटे, पांच का पांच बराबर, F-32 का F-32, यह कट रहा है कितने बार में, बच्चों यह 20 बार में माइनस में इधर आएगा, तो प्लस में 32 हो जाएगा, बराबर F का F, 180 और 32 को आपस में प्लस करो जाएगा, 180 और 32 को आपस में प्लस करेंगे, 212 अंसर आजाएगा, नि तो आप करके देखो, 212, Fahrenheit में आपका अंसर आ चुका है, ऐसे आपको यहाँ पर numerical paper में देखने को मिल जाएगे, जिसमें आपको Celsius से Fahrenheit में अभी बोला गया, कल को आपको Kelvin से Fahrenheit बोल सकता है, Fahrenheit से आपको Kelvin बोला जा सकता है, या Fahrenheit से आपको Celsius बोला जा सकता है, या Rumor से बोला जा सकता है, तो आपको ऐसे question solve करना आना चाहिए बच्चों, clear है, बन जाएगा सभी लोगों से, चलिए, इस पर भी आप एक बार फॉर्मूला लिखेंगे तो के लिख सकते हैं या तो आप डारेक्ट एक और फॉर्मूला है कौन सा वाला एफ निकालने वाला फॉर्मूला है आप इससे भी चाहते तो कोशन सॉल्व कर सकते थे यह फॉर्मूला है सेल्सियस दिया है फ्रहें है निकालना है तो तब भी आप रखते तो 9 सेल्सियस की जगह में रख दो जड़ा 9 बटे 5 का 5 प्लस 32 का 32 का तो जड़ा यह कटा यह हो गया 20 यह हो गया 9 गुडिद 20 हो गया 180 प्लस 32 का 32 तब भी आपका अंसर आ गया इस पर बेज्ड आपसे सभी कोशन बनने वाले हैं तो मैं यही कहूंगा कि आप यह फॉर्मूला तयार करें जिससे आपको सभी कोशन सॉल्व हो जाएंगे चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट कोशन की आपको एक और कोशन आया हुआ है इस तरीकी के कोशन टिगना मैट कि आलफाभी लिए सकते हो या साइन एह लिखा हुआ है कि या अलफा लिखा हुआ कोई फर्क न ihmALDता है उससे बन प्लस साइन ए वा एसा एक और कोशन आया हुआ है जब भी आपको ऐसा कोशन आए बच्च्चों तो आपको ध्यान देना है प्लस फ्लस वाले को एक तरप कर कर देते हैं क्या होगा मुझे एसे इसको बाद में लिख लिए हैं इसको पहले लिख लिए हैं इसको बाद में लिख लेते हैं अब आप नीचे देख रहा Geo नीचे भी 1 प्लस साइन में लिखा हुआ है क्या करेंगे बच्यों ये वाला जो भाग है हमारा, ये वाले भाग को हम मानेंगे, थिक है, ऐसे मान लेते हैं, मतलग इसी का, उपर वाले का, उपर नीचे का करते हैं, थिक है, अन्स का परीमे करण, आपने सुने होगा, हर का परीमे करण, मतलग, numerator upon denominator जो होता है, उसमें करेंगे, तो क्या हो जाएगा, यह 1 प्लस साइन एक का गुणा, यह माइनस में है, यह बीच में माइनस था, तो प्लस में करेंगे, यह एक भाग हो गया, यह आपका दूसरा भाग हो गया, आपस में क्या कर दिए बच्चों इसमें हमने, उपर नीचे क्या कर दिए इ इसी का हमने ऊपर नीचे क्या करें है प्लस के सांद मल्टिप्लाइ करें ये कल को कड़ जाएगा तो जैसे का वैसा ही आएगा क्यों किया गया ज़र ध्यान से देखिएगा बुरसर अभी क्या हो गया बुरसर ये वाले भाग को हम इस तरीके से जान सकते है ए माइनस ये भी ह फ़र्मुला बन रहा है हाँ एसवर माइनस बी स्क्यर का फ़र्मुला बन रहा ए ह्ट्रीक है तो क्या हो रहा बच्चों नीचे वरिशार यहां पर क्या हो जाएगा एसवियर बॉन प्लस साइन इसक्वर 뭐ar ना एका तो स्क्वेर हो गया माइनस का माइनस इन दोनों की जगे इतनी की जगे की बात कर रहा है यह इतनी जगे की बात कर रहा है हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पर फॉर्मुला बन रहा है कौन सा वरसर यह A-B यह A है यह minus है minus B और यहाँ पर बन रहा A और यह plus है और यह B A-B, A plus B का formula है यह तो A square minus B square हो गया आपका A square minus B square आपका यह हो गया बच्चों upon में क्या चल रहा है यहाँ पर उसर upon में जैसे का वैसा सब कुछ जैसे का यहां पर क्या रहेगा बच्चों वैसे चलेगा यहां पर कोई भी changes नहीं होंगे यहां पर किसी प्रकार का कोई changes हम नहीं कर रहे हैं आपस में यह सब चीज़ें जैसे की वैसी है हमारी यह बीच में plus था फॉर यह कॉस एका कॉस ए ठीक है one plus sign ने जैसे का वैसा bracket में one plus sign एक प्लस कॉस ए था तो जैसे का वैसा हमने ब्रेकेट में उसको लिख लिए है इस का फॉर्मुला है आपके पास में क्या फॉर्मुला क्या होता अप plus B2 plus 2AB ये formula है आपके पास में, क्या formula है, येवाला formula है, इस formula को हम कैसे solve करेंगे, आईए देखते हैं आगे, ठीक है, इस step पर दी हम बात करेंगे बच्चों आपसे, तो यहाँ पर क्या condition होने वाली है, तो आपके पास में क्या था बच्चों वहाँ पर, वहाँ पर हमारे पा बच्चों 1 प्लस में था आपके पास में एक बठीक बच्चों प्लस साइने था और प्लस में था बच्चों आपकी आपने आर्पर फॉर्मूला लगा चुके थे ठीक बढ़ài और टैली कर ली जे हमको देखने को मिला था तो अब हम क्या करेंगे तो आप इस question पर आगे की हो रहे हम चलें तो यहाँ पर क्या होगा वोल सर यहाँ पर फॉर्मल लग रहा था एका स्क्यार एका स्क्यार मतलब यह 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 और यह बी है फॉर्मल आपने पीछे लिख चुके मैं इतनी जगह में रख दिये माइनस कॉस से का क्या को आपके पास में माइनस कॉसक्वर्षिंगए का साइन यहां भी है उस्कों जैसे का ऐसा लिखरह ने डिये अब क्या करेंगे और यह देखो व Карrant साइन इसविए a का sin square a plus 2 sin a हो जाएगा 2 बंजा 2 है minus cos square a का cos square a हो जाएगा clear हो गया इतना तो हमें बन जाएगा इतना हमें क्या हो गया है बच्चों clear हो चुका यहां तक किसी को कोई भी दिक्कत नहीं होगी यह दिक्कत जायता आप वीडियो को process क्या होगी इतना तो हमें समझ में आ गया है बच्चों यदि आपको इतना समझ में आ चुका है तो जरह आप ध्यान दीजिएगा यहां पर मैं सुधार करता हूँ इस question में थोड़ा सा और modify करते हैं यह minus वाले को थोड़ा सा पहले लिखा जाए इस minus वाले को थोड़ा सा क्या लिखा जाए बच्चों पहले लिखा जाए क्यों लिखा जाए जड़ा देखिएगा one के साथ में लिखा जाए ठीक है sorry one के साथ में लिखा जाए one minus cos square a plus sin square a जैसे का वैसा और plus two sin a का जैसे का वैसा बोले यह सर किलियर हो गया बटे में क्या था बच्चो वन प्लस sin a था एक ब्रेकेट में दूसरे ब्रेकेट में था one plus sin a प्लस था बच्चों कोब से यह क्यों लिखा गया क्योंकि भिया हमारे पास एक identity होती है, एक सर्व समीका थी, कौन सी वाली सर्व समीका थी बच्चों, एक सर्व समीका आपने पढ़ा होगा, हमने नहीं पढ़ा, सब ने पढ़े हो, एक बच्चे बच्चे ने सर्व समीका पढ़ा है, एक identities आपने पढ़े हैं, कौन सी identities पढ़े हैं आपने, बच्चों sin square theta plus cos square theta पराबर 1 बुले यह सब ने पढ़े 100% सब ने पढ़ाए क्या है बच्चों हमें cos किसमें है इधर देखो minus में cos इधर plus में नहीं रहना चीए sin square theta पराबर plus में है इधर गया तो किसमें हो गया minus में हो गया मतलब यदि 1 minus cos square theta ठीटे की जगे आप A कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, इसको A भी कर सकते हैं, आप लो, ठीक है, यह सर्ब समीका आपने पढ़ा था, तो 1-cos2 A की जगे आप क्या लिख सकते हो, सर्ब समीका से, फॉर्मुले से, मुझे सर्ब sin2 A लिख सकते हैं, इतनी जगे में, मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन स्क्वेर A लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ, साइन स्क्वेर A लिख सकता हूँ, प्लस का प्लस, यह साइन स्क्वेर का, सेकंड वाला साइन स्क्वेर जैसे का वैसा, और ये प्लस 2 sin A का 2 sin A ये भी जैसे का वैसा अपन में क्या चल रहा बच्चो ये नम्मर जैसे का वैसा चल रहा है ये नम्मर जैसे का वैसा चल रहा है ये सारी चिंज़ें आपकी यहां पर क्या हो गई है समाप्त हो चुकी अब देखो ये भी स्क्यार में ये भी स्क्यार मे एक और एक कित्ते हो गए बच्चों ये भी दो हो गए हैं तो ये कित्ते हो चुके हैं बच्चों आपके दो हो चुके हैं ज्यादा टेंशन ना लें कोशन का आनसर आने वाला है आपका अपॉन में वन प्लस साइन ए दूसरे ब्रैकेट में सुरी दूसरे ब्रैकेट में क्या चल रहा था यह सारा का सारा नम्मद यह प्लस नहीं है ब्रैकेट है यह प्लस साइन ए प्लस कॉसे का कॉसे जैसे का वैसा यहां से क्या बाहर निकल रहा है बोले सर यहां से दो बाहर निकल रहा है यहां से दो बाहर निकल दो साइन ए निकल रहा है क्या साइन यहां भी है यहां भी लेकिन यहां दो है यहां एक है तो एक ही बाहर निकालो तो मैं क्या बाहर निकाल ले रहा हूं यहां से तो सर बोले मैं यहां से निकाल ले रहा हूं दो साइन यह बाहर निकाल ले रहे हैं क्या बचेगा दो बाहर निकल चुका है तो साइन एक साइन बाहर निकाल ले एक साइन बचा एक साइन एक bracket में दूसरी bracket में 1 plus sin a looks कौस का कौसे देखो यह बन प्लस में आगे पीछे लिखा हुआ लेकिन लिखा वही है और साइने फ्लस one बन प्लसाइने आगे पीछे लेकिन लिखा वही है यह एक डुसरी से क्या हो गया कट गया बच्टों कट गया तो देखो 2 sign A आपका उपर बचा है नीचे बचा है 1 plus sign A plus cause A मतलब answer देखिए आप क्या आ चुका है 2 sign A उपर बचा हुआ है 1 plus cause A plus sign A बचा हुआ देखो आप टेली करो 2 sign A यह मतलब alpha था 1 plus cause A sign A आगे पिछे लिखा हुआ लेकिन आपका answer आ चुका है आप चाहते तो आपका answer यहीं से ढून सकते थे कैसे यह देखो पहला option में minus है यहाँ पर नीचे कहीं भी minus नहीं आया यह option हड़ी आएगा देखो second number वाले option में minus आया क्या यहाँ पर सब में इसमें थड़ वाले में yes minus आया यहाँ भी minus आया लेकिन आप यहीं से पहचान सकते थे कि सब में plus आया है तो आप इसको क्या कर सकते थे यहीं से solve कर सकते थे डारेक बिना solve किये हुए भी आप solve कर सकते थे आपको पूरा solve करने की ज़रूरत नहीं थी तो आप tricky चाहते हैं तो tricky भी solve कर सकते थे यदि आप कोई वीडियो पूरा समझ में आया बच्चों दोस्तों के साथ share करना न भूलें यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर जोड़े हैं तो चैनल को subscribe जरूर करें मिलते हैं next वीडियो में वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद बाबाए टेक क्यर